जै मातादी दोस्तू। बिरोजगार जातकों को कई नौकरिया मिल सकती है। जो लोग पहले से ही नौकरी कर रहे हैं उनका प्रमोशन हो सकता है। और ऐसे जातक जो नौकरी बदलना चाहते हैं उनके लिए भी समय शुब है। वी अक्षर से नाम वाले जातकों के लिए ये साल प्रेम संबंदों के मामले में मिले जुले फल को लेकर आएगा। एक तरफ तो जहां आपके लवर के साथ आपके संबंद मजबूत होंगे वही हम साल के आकरी भाग प्रेम संबंदों के लिए बहुते शुब रहेगा। प्रेम संबंद बहतर बनेंगे। अगर लव पार्टनर के साथ किसी वितरह का कोई भी मनमुटाव है तो ये समय आपके रिष्टे में प्यार के पल लेकर आ सकता है और आपके रिष्टे के बीच आई दूरियों को कम कर सकता है। पैसो का ये बढ़ता परवहा आपकी आर्थिक सिती को मजबूत करेगा। पूरन में किया गया निवेश वर्ष 2020 में आपको अच्छा रिटन दे सकता है। इसके साथ ही इस समय आपके द्वारा किसी मुल्यवान चीज़ की खरीदारी होने की भी संभावना है। आई के शेत्र में अच्छा इजावा होने की संभावनाएं भी प्रबल रहेंगी। कुल मिलाकर ये साल आपके लिए आर्थिक फाइदे का रहेगा। आपकी शिक्षा की बात करें तो राशीफल 2020 के अनुसार चात्रों के लिए ये साल अपेक्षा गरच शुब रहेगा। पढ़ाई में की गई आपकी मेहनत आपको सफलता के उश्टम शिकर तक पहुँचाएगी। परिक्षा में आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और इस और प्रियासरत हैं। मेडिकल और इंजीनियर प्रिक्षा की तयारी करने वाले जात्कों के लिए भी समय शुब रहेगा। स्वास्ते की बात करें। तो राशीफल 2020 के अनुसार ये साल स्वास्ते की दिष्टी से आपके लिए संतोश जनक रहेगा। साल के शिर्वात में सेहत के लिहास से आप उर जवान और स्वस्त महसूस करेंगे। हलाकि यत्राओं के चलते आपकी थोड़ी ठकान महसूस हो सकती है। लेकिन सही खान पान और नियमित रूप से की गई सैर आपको उत्तम स्वास्ते परदान कर सकती है। इसलिए बेहतर स्वास्ते के लिए रोजाना की सैर को अपने दिन चर्या में शामिल करें। इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए। अपने दोस्तों रिष्तेदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ इसाथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।